हेलो एवरीवन वेलकम तू दर चानल आज मैं आपके साथ में शेर कर रही हूँ मेरा एक सिंपल सा सैटर्डे कैसे मैंने बिताया क्या क्या मैंने किया वो सब में इस व्लॉग में आपको दिखा रही हूँ और आशा करती हूँ आपको पसंद आएगा तो अभी बज रहे हैं सुबह के आठ और कितनी अच्छी धूपा रही है बैलकनी में तो मैं यहाँ बैटके गर्म पानी पी रही हूँ उसकी बाद मैं आजाती हूँ किचन में और देखिए किचन कितना क्लीन है तो जब रात को किचन क्लीन कर लेते हैं तो उसकी महनत का फल हमें सुबह देखने को मिलता है तो सबसे पहले मैं डिश्वाशर से सारे ही बरतन खाली कर लेती हूँ यह मेरा रोज का रूटीन है रात को खाना खाने के बाद धोने में डाल देती हूँ और सुबह सब चीजों को मैं बाहर निकाल लेती हूँ तो कितना clean हो गया है सारे ही बरतन जो भी बोलिए सुबह सुबह अगर kitchen clean हो सारे बरतन धुले हो तो बहुत अच्छा लगता है और एक fresh tart लगती है morning की और फिर आगी का काम भी करने को बन करता है तो सबसे पहले इसलिए में सारे ही बरतन को जगह पे रख देती है सुबह का नाष्टा बनाने का टाइम है अभी और husband भी आचुके है kitchen में तो इनकी duty होती है चाय बनाने की और मैं बनाने जा रही हूँ नाष्टा तो नाष्टे में आज मैं बना रही हूँ पोहा तो बड़ा ही simple recipe है बहुत ही आसान तरीके से मैं पोहा बनाने के लिए जा रह थोड़े से आनियंस और उसकी साथ में थोड़े से टमाटर और ग्रीन चीली कल रात को मैंने बनाया था आलू का पराथा तो उसमें जो आलू यूज वा था उस आलू को मैंने बचा करके रख लिया था तो जो इसमें पोहे में हम आलू डालते हैं उसमें मैं वही वाला आल कि पोहा बनाने के लिए मैंने लिया है कठाई में थोड़ा सा ऑइल उसमें डाल दिया ग्रीन चिली राइ और प्यास और यहान पे पोहा को अच्छे से वॉश कर लिया है उसमें थोड़ा सा हल्दी मिला रही हो उसके बाद इसे भी इम फ्राई कर लेंगे और इसमें डाल दिया मैंने आलू, उसके बाद थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा चीनी और निम्बू और धन्या का पत्ता और पोहा बन करके त्यार हो गया नदीक अपाया मैंने आलू, बाद य झालू, पुझा हो ओक रिंगा-प्रोणा का इव लेगे और भाद रोग dijopard, उख होग को बार नंचे गजा जाव वगया खंटा धन्यां बहुत अच्छी धूप निकलीवी है तो अभी भी पूरी तरीके से विंटर्स बैंगलोर में गया नहीं है तो ऐसे मैं धूप सेकने अच्छा लगता है तो बस थोड़ी तेर दोनों बैलकरी में बैट गए उसके बाद मुझे बाकी का घर का काम भी निपटाना है तो मुझे तो बैटने का उतना टाइम है नहीं तो मैं उट गई जाड़ू करने के लिए तो मैं फटा फट जाड़ू और डस्टिंग करूँगी उसके बाद अंगत घर में पोचा लगा देंगे अभी जब से वो वर्क फ्राम होम में है तब से पोचा लगाने के जिमिदारी उन्हों कर लेती हूं पूरे हफ़ते की शूटिंग रहती है तो कई बार वाड्रॉब मैसी हो जाता है तो मैं साफ करने आई थी तो अंगत ने का मैं भी मदद कर देता हूँ और मैंने साथ ही साथ जो भी विंटर्स के कपड़े थे वो भी मैंने अब हटा दी क्योंकि अब जरुत ह सारे उपर लगा दिये। वीकेंड में ऐसे दोनों मिलबाट करके काम कर लेते हैं, तो काम भी असानी से हो जाता है, बोर भी नहीं लगता, और काम के बीच में बातचीत भी हो जाती है, बाकी वीक में कैसा रहता है, मेरा रूटीन वो तो आपने व्लॉक्स में देखाई होगा अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज मेरे व्लॉक्स जरूर चेक करिएगा और अगर अच्छा रगता है आपको मेरा व्लॉक्स चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा तो यहां पे सारे कपड़े मैंने आपके बना रही हूं दाल पालक और साथ में आलो, गोबि, मतर, गाजर की सबजी तो सबजी की रेपी कई भार मुच्छी चाहिए तो खूय नहीं बन जाती है और बहुत जादा हेल्दी भी होती है तो मैंने यहां पर पालक को कट कर लिया और उसे वाश कर लेंगे तो पा डाल लिया है तोड़ा सा गारलिक, ines, और उसके बाद जाले जीर, कटे वे गारलिक उसके बाद जेession नमक और हींग दाल डाल देंगे इसे भी फ्राइड करेंगे उसके बाद थोड़ी देड फ्राई करेंगे और इसमें हम दाल देंगे डाल, दाल दालने के बाद में इसमें थोड़े से मसाले डालने होते हैं, जैसे की तोड़ा सा गर्म मसाला, जीरा factories, थोड़ा धनिया पाईडर, थोड़ा लाल मिर्च पाउडर, उसके साथ में फ् सौकर लगा देंगे और डाल पालक बन करके तयार हो जाएगा लंच बहुत ही टेस्टी बना था आपका भी ये डाल पालक बना था अगर करते हैं तो मझे कमेंट करके जरूर बताईएगा लंच करते ही हम दोनों को बाहर जाना था मुझे कुछ काम था तो हमने पांच मिनट भी आराम नहीं किया लंच फिनिश किया थैयार हुए और तुदंधी निकल गए और काम भी असा था कि तीन-चार घंटे तो लगने नहीं वाले थे तो अब वापस आएंगे सीधा शाम को अ कि एक गगर तो अब शाम हो चुकी है और अभ जो मैं आपको दिखा रही हो ये देख्के तो पक्खा आपके मूह में पानी आने वाला है किसंकिकी मूह में पानी आया मुझे कमेंट करके बताईए तो शाम को में गुप्चूप थे व्या हमने गुप्चुप पैक कर लिला और बहुत ज़्या नाव अच्छा लगता है तो यहां पर मीठा पानी भी था ठीखा पानी यह स्टर्फिंगी मैफ और और तीखा का आपको कैसा अच्छा लगता है मुझे कमेंड करके बताइए और सिर्फ गुप छुप भी लेकर नहीं आये हम साथ में आए दोखला में और साथ मैं दाबली मुझे और रं director दोनों को पसंद है ढाबेली तु इसके स्टफिंग को टेस्टी होती है इसमें peanuts भी होते हैं थोड़े से अनादाना होता है, safe होता है, aloo होता है और बहोती ज़्यादा अच्छे लगती है ये भी कुझराती डिशी है आक्छोली शायद कच के side का है इसके बाद ये खाने के बाद इतनी ज़्यादा happiness होगी थी मुझे की बिल्कुल 2 मन नहीं कर था कि मैं डिनर करूँ पर अंगत को मन था कि कुछ अच्छा खाया जाए कुछ रपटा खाया जाए तो मैंने सुच आगे चली नूडल्स बना देती हुडल्स को यहां पर मैंने उबालने को डाल दिया है कुछ वजीटेबल्स भी मैंने कट कर लिये हैं तो इसे नॉर्मली जो घर म यहां पर जो सॉसे मेरे पास डाक सोया सॉस है ग्रीन चिली सॉस है रेड चिली सॉस है सेजवान चटनी है टोमैटो केचप है और साथ में विनेगर है तो इतने चीजों से हम बना लेंगे बोहत ही टेस्टी वैसे बना था काफी अच्छा बन गया था तो यहां पर हमने लिए तो जुए शुप से पहले थोड़ा सा ईू ग्रीन चिली और उसके बाद में कटेवे गार्लिक उसे तो अदुए सा फ्राइ करेंगे फिर डाल देंगे इसमें बाकी पूझी टेबल्स टमाटर के अराब और सब डाल देंगे तोड़ा सा नमक भी डाल देंगे और इस और इसका एक पेस्ट पना लेंगे ये कभी ट्राइ करके देखिए का यसे बहुत टेस्टी बनती है और इसे भी एड़ कर दिया हमने कड़ाई में फिर ग्रीन चिली सॉस पीस में डाल देंगे रेड चिली सॉस डाल देंगे जितना तीखा आपको खाना हो उस हिसाब से फिर स मैं इसमें मिक्स कर दिया उसके बाद बस हमारा नूडल से बन करके तैयार हो गया है और अंगत को मैं सर्फ करके दे रही हूं मैंने बस टेस्ट कि और कुछ भी खाया नहीं इतना नाश्टा ही है भी था कि क्या ही खाती तो डिनर के बाद अब बस बरतन दोने में डाल रही हूं तो जब तक बाकी घर का काम करेंगे या फिर टीवी देखेंगे रिटिंग करूंगी जब तक मैं अपना काम निप्टाऊंगी जब तक मैं बरतन धूल करके तयार हो जाएंगे इसलिए सबसे पहले मैं इसे दोने में डाल देती हूं और उसकी बाद बस थोड़ा बहुत साफ कर लेती हूं स्टव को स्लैब को और टाइल्स को ताकि जब सुबह सो करके उठूं तो कीचन वैसा ही चमचमाता वा मिले जैसे सुबह मिला था और मूर अच्छा हो जाए तो लाइक जरूर कर दीजेगा चली मिलती हूं अगली बाल बाई बाई